नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको ग्राउंड जीरो से किसान की समस्या दिखाने वाले हैं। देखिए, इस वक्त सुबह के छः बज रहे हैं और इतने ठंड के मौसम में भी किसान अपने खेतों में पानी पटा रहे हैं क्योंकि गेहूं का समय है। और आपको हम खाद के बारे में विशेष तौर बताने वाले हैं कि खाद में जो समस्या हो रहा है किस प्रकार से, एकदम ग्राउंड जीरो से हम आपको बता रहे हैं। इस वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर आगे शेयर कीजिएगा ताकि किसान की समस्या को समाधान मिल सके।
तो दोस्तों, आपके सामने एक खाद का बोरी रखा हुआ है। हम आपको पूरा बताने वाले हैं कि खाद में कैसे कालाबाजारी हो रहा है। देखिए, एक तो किसान इतने मेहनत करके अपना खून पसीना एक करके खेती करते हैं, दिन रात एक करते हैं। किसान लगभग लोग गरीब ही होते हैं और उसके बाद उनकी अनाज को भी पूरा रुपया नहीं मिल पाता है। और उसके बाद यहाँ पर भी किसान को किस प्रकार सताया जाता है, आपको हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। देखिए, वास्तविक लागत कितना लिखा हुआ है, एक हज़ार आठ सौ चौंसठ पॉइंट आठ सात प्रति बोरी। यह सरकारी बोरी है, देख सकते हैं, प्रधानमंत्री भारत यूरिया। अब देखिए इसमें क्या होता है, एक हज़ार आठ सौ चौंसठ पॉइंट आठ सात प्रति बोरी होता है, जिसमें भारत सरकार द्वारा सब्सिडी दे दिया जाता है एक हज़ार पाँच सौ अंठानवे पॉइंट तीन सात प्रति बोरी। उसके बाद इसका लागत हो जाता है दो सौ छियासठ पॉइंट पाँच जीरो प्रति बोरी। अब आप समझिए, अब देखिए किसान को इतना में मिलना चाहिए और इतना ही दाम जहाँ सरकारी यह बोरा आता है वहाँ मिलता है, लेकिन यह बोरा जब आता है वहाँ पे तो किसान को इसका लाभ मिल ही नहीं पाता है। अब आप सोचिएगा यह बोरा आया कहाँ से है। जब हम किसान से बात किए से तो उन्होंने कहा कि यह बोरी हम प्राइवेट दुकान से लाए, यानी कि किसी प्राइवेट रिटेलर के पास से। अब आप समझिए इसका पूरा खेला, देखिए क्या होता है। सरकार के तरफ से यह बोरी आता है एक हज़ार, मान लीजिए एक हज़ार बोरी आ रहा है अगर सरकार के तरफ से, यह जहाँ सरकारी डिपो है जहाँ से लोग लाते हैं अपना आधार कार्ड देके। अब क्या होता है कि जैसा ही एक हज़ार बोरी वहाँ पर आता है, उसके बाद क्या किया जाता है कि उस, <clears throat> उसका लाभ मात्र बीस परसेंट ही किसान को मिलता है, बाकी एटी परसेंट वो लोग जो खाद वाले हैं जिनके यहाँ यह सरकारी आता है वो किसी रिटेलर से बेच देते हैं। अब रिटेलर से बेच देते हैं, उसके बाद रिटेलर क्या करता है कि मनमानी रेट से, यानी कि जो ये बोरा लाए हैं वह खुद बोल रहे थे कि सात सौ भी ले लेता है, कभी कभी छः सौ रुपया ले लेता है, यह मतलब कि जो प्राइवेट दुकानदार है। अब यूरिया कैसे कम हो जाता है, क्योंकि सरकार तो भेज दी लेकिन यहाँ पर कालाबाजारी हो जाता है। वह जो दुकानदार होता है जिसके पास यह सरकारी बोरी आता है, वह क्या करता है कि पहले ही रिटेलर को बेच देता है पूरा ट्रक पर से ही, और उसका कुछ परसेंट रख लेता है जो कि किसानों को दे देता है इतने लागत पर। लेकिन अब दोस्तों देखिए, सबसे बड़ा समस्या यहाँ आता है।
कि किसान जब जाते हैं खाद के लिए तो कहा जाता है कि खाद नहीं है, ख़त्म हो गया। आया था एक हज़ार बोरी और एक हज़ार बोरी ख़त्म हो गया। अब ख़त्म कैसे हो जाता है? किसान को तो मिला ही नहीं, तो वह किसी रिटेलर को बेच देते हैं अच्छा खासा दाम पर, और रिटेलर भी, उनका भी अच्छा खासा कमाई हो जाता है। अब सोचिए सरकारी बोरी रिटेलर के पास आया कैसे? सवाल तो यह खड़ा होता है। अब इस पर तो किसी को कोई सुनने के लिए तैयार नहीं होगा। किसान को बहुत सारा समस्या का समाधान करना पड़ता है दोस्तों। अगर आप किसान परिवार से होंगे तो आप बखूबी इस बात को समझ रहे होंगे। अब देखिए, दिन रात एक करके किसान खेती करते हैं, खून पसीना एक करते हैं, उनके अनाज को रुपया नहीं मिल पाता है, और उसके बाद यह भी एक समस्या सामने है। प्राइवेट दुकानदार के पास सोचिए यह बोरा कैसे आ गया, यानी कि कहीं ना कहीं वहीं से बेचा जा रहा है और उसके बाद मनमानी रेट लिया जाता है। तो किसान कहाँ जाएंगे? उनको टाइम पर खेत में खाद छींटना होता है, समय पर पानी पटाना होता है, उसके बाद खाद छींटना होता है, तो आखिर जाएंगे कहाँ से? उसका मनमानी रेट पर यह खाद किसान खरीदते हैं, मजबूरी में खरीद रहे हैं। अब सोचिए, एक तो खेती में इतना मेहनत है, बावजूद अगर इस सब प्रकार का हो, और सरकार तो अपने तरफ से पूरी प्रक्रिया करती ही है, लेकिन यहाँ जो बीच में या कुछ बैठे हुए हैं, अब हम क्या हम आपको बोले उन लोगों के बारे में, आप ही लोग बताइए उनको क्या कहना चाहिए। जो बीच में बैठे हुए, जो किसान का खून पसीना का हक मार रहे हैं, उन लोगों को क्या होना चाहिए?
तो दोस्तों, आपको हम समझाने का कोशिश किए हैं और पूरा बताए हैं कि कैसे क्या हो रहा है किसान को लेकर। आप देख सकते हैं हमारे पीछे भी कुछ किसान हैं जो पानी पटा रहे हैं खेत में। सोचिए, इतना ठंडा का मौसम में अगर आप घर से बाहर निकल रहे हैं और सुबह चार बजे से ही हम देख रहे हैं कि लोग पानी पटा रहे हैं इस खेत में भी, और उस पानी सोचिए कि पानी इतना ठंडा रहता है, बावजूद खेत में अपना खून पसीना एक करते हैं, उसके बाद उनका हक मारा जा रहा है। एक तो सही रेट पर फसल नहीं मिलता है, किसान फसल उगाते हैं, उसमें भी कभी सुखाड़ आ जाएगा, कभी बाढ़ आ जाएगा, बहुत सारा समस्या का समा, सामना करना पड़ता है। अगर आप किसान परिवार से हैं बखूबी समझ सकते हैं। और हमारे देश में दो ही लोग हैं, भले इसको आप लोग जिस प्रकार समझिए, एक किसान और जवान, जो ठंड को ठंड नहीं समझता है, गर्मी को गर्मी नहीं समझता है, धूप को धूप नहीं समझता है, एक पाँव पर खेती करता है, और एक है जो देश और सरहज की रक्षा कर रहे हैं। अपने अब समझिए कि कितना भी जीरो डिग्री सेल्सियस में भी हमारे जवान अपने देश के सेवा के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। और देखिए, इतने ठंड होने के बावजूद भी कुछ लोग हैं जो सरकार अपने तरफ से पूरा सुविधा दे रही है। आप देखे होंगे कि दो सौ छियासठ रुपये में खाद का बोरा दिया जा रहा है लगभग, और इसमें बीच में यह जो लोग हैं जो किसान के हक मार रहे हैं, इनके बारे में क्या कहना चाहिए। दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। हम आपको पूरे बता दिए हैं कि इस वीडियो में खाद की क्या समस्या है, किस प्रकार से हो रहा है, ताकि किसान को उनका समस्या का समाधान मिल सके और आगे से ऐसे लोगों पे कार्रवाई होना चाहिए जो खाद रिटेलर को बेच दे रहे हैं।
धन्यवाद। Bihar Ek Soch पर आप बने रहें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा दोस्त।